Hello everyone and welcome back to the channel. I hope आप सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है that is previous year paper of general English of six semester batch 2018 and the backlog batches of 2016 and 17। इसके अलावा आप सबको पता ही होगा कि मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड किया है, जिस जो ये पेपर था, जिस पेपर को मैंने उस वीडियो में डिस्कस किया है that was a paper of batch 2016। और जो ये पेपर है, यानी जिस पेपर को आज मैं डिस, डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है, यानी जिस पेपर को आज मैं यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ that is the paper of batch 2017। तो इसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, ठीक है, लेकिन मैंने उसमें अपनी आवाज़ नहीं दी, मैंने उसको अच्छी तरीके से एलाबरेट नहीं किया है, तो खाली मैंने उसमें जो आंसर्स है उनको हाईलाइट किया और आपके सामने लाया। तो मैंने आज बेहतर समझा कि जो ये वीडियो है, यानी जो पेपर है, इसको आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ताकि आपका किसी को कोई डाउट हो तो वो उसका, यानी किसी का कोई भी डाउट हो उसको क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले हमने पता होना चाहिए कि जो पैटर्न होता है पेपर का वो कैसा होता है, ठीक है। यहाँ पे जो मार्क्स होते हैं, मैक्सिमम मार्क्स वो थर्टी होते हैं, ठीक है, और जो मिनिमम मार्क्स होते हैं वो ट्वेल्व होते हैं। In order to pass the examination, ठीक है, अगर इस अगर आपको पास होना है तो you have to attain minimum twelve marks, okay. तो इसके बावजूद जो पैटर्न होता है पेपर का वो ओ एम आर शीट पे होता है, ठीक है। तो टाइम पीरियड यहाँ पे आपको दिया जाता है फोर्टी मिनट्स, ओके। यानी मैंने पहले ही कहा कि जो एग्जामिनेशन में जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है वो होता है टाइम पीरियड, ओके, यानी timing is very important in the examination. तो आपको यहाँ पे फोर्टी मिनट्स दिए जाते हैं। इन फोर्टी मिनट्स में, in this time period you have to complete और you have to answer all the question during this time period, okay, including ten minutes for distribution and collection of O M R sheet. मतलब आपको हर एक क्वेश्चन को एक मिनट दिया जाता है। बस जो यहाँ पे दस मिनट है, ठीक है, दस मिनट आपको किस लिए दिए जाते हैं, ताकि जो डिस्ट्रीब्यूशन एंड कलेक्शन होता है ओ एम आर शीट का, उसके लिए आपको दिए जाते हैं। You have to submit only original copy of O M R sheet and retain the candidates copy. जो जेरॉक्स होती है वो आपको अपने पास रखनी है और जो ओरिजिनल कॉपी है वो आपको सबमिट करनी होती है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल आइकन होता है उसको भी दबा दीजिए, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलेगी। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। Question number one is how to जज globalism featured in the winter issue of a monthly magazine called. तो मैंने इस वीडियो को ऑलरेडी, मैंने इस क्वेश्चन को ऑलरेडी डिस्कस किया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं इंग्लिश के रिगार्डिंग, तो आप उनको चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। आप मेरे प्ले लिस्ट में जाके उनको चेकआउट कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, the American Prospect, okay. Next question करते हैं question number two. Question number two is the book Vajra Chadika Prajna Param Sutra, an old treatise on the Buddhism is sometimes referred to as. तो इस जो ये बुक है इसको हम क्या कहते हैं, ठीक है, क्या हम इसे गोल्डन सूत्रा कहते हैं, प्लेटिनम सूत्रा, डायमंड सूत्रा या सिल्वर सूत्रा। तो इस क्वेश्चन को भी मैंने डिस्कस किया है, तो अगर आपने नहीं देखा तो मैंने ऑलरेडी कहा कि आप प्लेलिस्ट में जाके उन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हो ताकि आपको वो एग्जाम में हेल्प कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है diamond sutra. Okay, next question करते हैं question number 3। Aryabhata had discussed the content of sine in his classical work on astronomy and mathematics, calling it by the Sanskrit name. तो इसको क्या कहते थे? इसे कहते थे जय आर्दा, ठीक है, यानी option number B is the correct answer for this question. Jai Arda is the correct answer for this question. Next करते हैं question number 4। Question number 4 is Amartya Sen points out in how to जज globalism that the permanent members of the Security Council of the United Nations were together responsible for the dash percent of world arms export from 1996 to 2000। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी 81%, ठीक है, यानी 81% of world arms exports from 1996 through 2000। Okay, 81 is the correct answer for this question. Next question is email stands for. इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि ईमेल का मतलब क्या होता है। क्या इसका मतलब इमरजेंसी मेल होता है, इंजीनियरिंग मेल होता है, एलिगेंट मेल होता है या फिर इलेक्ट्रॉनिक मेल। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है that is electronic mail. Email का मतलब होता है electronic mail. Okay, question number 6 is which of the following is not a characteristic of a good email. इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि जो ईमेल के जो कैरेक्टर्स होते हैं वो कौन से हो, कौन से होते हैं। क्या वो लुसिडिटी होता है, एम्बिग्यूटी होता है, क्लियरिटी, स्ट्रेट फॉरवर्डनेस, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है एम्बिग्यूटी, यानी ambiguity is not a character of good email. Okay, next question करते हैं question number 7। Question number 7 is English word advertisement has been derived from dash word adverti that means to turn pay और अटेंशन। देखिए जो वर्ड एडवर्टाइजमेंट है ये डिराइव हुआ है कहाँ से? ये डिराइव हुआ है एक लैटिन वर्ड से जिसका मतलब होता है एडवर्टी। एडवर्टी का मतलब क्या होता है? एडवर्टी का मतलब होता है टू पे अटेंशन, ठीक है। जब भी हम कोई एडवर्टाइज बनाते हैं तो उसका मकसद ही होता है कि लोगों का अटेंशन इस पे जाए। ओके, यानी जो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का वो है Latin. Okay, English word advertisement कहाँ से डिराइव हुआ है? ये डिराइव हुआ है एक लैटिन वर्ड से जिसका मतलब होता है एडवर्टी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं question number 8। A literary composition usually prose on a subject is termed as. देखिए a literary composition usually prose on a subject is termed as, तो इसे हम क्या कहते हैं? क्या इसे हम पोएम कहते हैं, इसे हम एसे कहते हैं, नॉवल या फिर एपिक। तो इस चीज को हम क्या कहते हैं? इस तरह के कंपोजिशन को, इस तरह के प्रोज जिसको हम यूजुअली प्रोज कहते हैं, क्या कहते हैं हम इसे? ये होता है एसे, ठीक है, यानी essay is a literary composition और we can say usually prose on any subject, तो इसे हम कहते हैं एसे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Next question is the autobiography of a horse could be classified among which of the following type of essays. देखिए जो ऑटोबायोग्राफी होती है एक घोड़े की, ठीक है, उसे हम किस तरह के एसेज की कैटेगरी में हम इसको क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो ऑटोबायोग्राफी होती है वो घोड़े की नहीं होती बल्कि एक इंसान की होती है, ठीक है। और जो घोड़ा होता है उसे हम कहते हैं फाइव सेंसर्ड ऑर्गन। क्या कहते हैं हम इसे? Five sensed organ. Five sensed organ हम उसको कहते हैं जो ना लिख सके ना पढ़ सके, ओके। इस तरह के जो, यानी जो अगर हम बात करेंगे इमेजिनेटिव एसेज के बारे में, तो जो इमेजिनेटिव एसेज होते हैं इनमें सबसे ज़्यादा किस चीज़ का, जो इमेजिनेटिव एसेज होते हैं इनमें सबसे ज़्यादा फिक्शन का इस्तेमाल किया जाता है, किया जाता है, ठीक है। यानी जो ये इमेजिनेटिव एसेज होते हैं it is totally depend upon fiction, okay. किस पे ये डिपेंड होते हैं? फिक्शन पे, ओके। सो जो ऑटोबायोग्राफी होती है एक हॉर्स की, तो ये क्या होता है? ये इमेजिनेटिव एसेज होते हैं। तो ये कहाँ पे कैटेगरी होते हैं, कहाँ पे क्लासीफाई होते हैं, ये किस कैटेगरी में क्लासीफाई होते हैं? तो ये इमेजिनेटिव एसेज की कैटेगरी में ये क्लासीफाई होते हैं, क्योंकि जो ऑटोबायोग्राफी होती है मतलब हॉर्स की, it is totally depend upon imaginative skills और फिक्शन। इसमें किन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है? इमेजिनेटिव स्किल्स का इस्तेमाल किया जाता है। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है imaginative essays, okay. Option number D is the correct answer for this question. Next question is which of the following does not comprise the standard email format. तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि ईमेल का फॉर्मेट इनमें से कौन नहीं है। क्या वो सॉल्यूशन है, क्या वो बॉडी है, सिग्नेचर है या फिर स्लोगन। तो option number D slogan is not the correct answer for this, is correct answer for this question, but it is not the standard email format, okay. तो सॉल्यूशन जो है ये एक स्टैंडर्ड ईमेल फॉर्मेट है, बॉडी जो है ये भी स्टैंडर्ड ईमेल फॉर्मेट है, सिग्नेचर जो है ये भी स्टैंडर्ड ईमेल फॉर्मेट है, और जो स्लोगन है it is not the email standard format, okay. तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Next question is making use of visuals like drawing, designs, sketches and photographs in an advertisement can be associated with. तो देखिए जो एडवर्टाइजमेंट होते हैं, अगर हम एडवर्टाइजमेंट की बात करेंगे, एडवर्टाइजमेंट को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है, यानी एडवर्टाइजमेंट को दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है। एक होता है क्लासिफाइड एड्स, ठीक है, दूसरे होते हैं कमर्शियल एड्स। कमर्शियल एड्स जो होते हैं इनको और हम कहते हैं, इनको और हम क्या कहते हैं, इन्हें और हम कहते हैं display ads, okay, display ads. जो कमर्शियल एड्स होते हैं it is more expensive than classified ads, क्योंकि जो क्लासिफाइड एड्स होते हैं इन्हें हम एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में लिखते हैं, ठीक है। कहाँ पे लिखते हैं? रेक्टेंगुलर बॉक्स में। फॉर एग्जांपल जो इसके टाइप्स होते हैं, चाहे वो टू लेट हो, सिचुएशन वैकेंट हो, चाहे वो सिचुएशन वांटेड हो, ठीक है, तो यानी अकोमोडेशन हो या और कोई टाइप हो। तो इस तरह के जो एड्स होते हैं, यानी जो क्लासिफाइड एड्स होते हैं, इनको हम एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में लिखते हैं। मतलब हम जो फॉर एग्जांपल अगर हमें हमारे पास कोई आ, मतलब हाउस है, अगर उसको हम रेंट पे देना चाहते हैं, ठीक है, तो हम एडवर्टाइजमेंट किस तरह के एडवर्टाइजमेंट को देते हैं, यहाँ पे हम क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट को देते हैं, क्योंकि हम इसको खाली एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में लिखते हैं। तो इस तरह से जो ये एडवर्टाइजमेंट होता है ये लेस एक्सपेंसिव होता है as compare to commercial ads, ठीक है। यानी जो कमर्शियल एड्स होते हैं इनमें पिक्चर्स का इस्तेमाल किया जाता है, इनमें किस तरह के इस्तेमाल किया जाता है, फोटोग्राफर्स का इस्तेमाल किया जाता है, इनमें वीडियोस का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, इनमें स्केचेस का इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए इस वजह से जो ये कमर्शियल एड्स होते हैं, जिसको हम और हम कहते हैं डिस्प्ले एड्स, ये बहुत क्या होते हैं, बहुत एक्सपेंसिव होते हैं as compare to as compare to classified ads. तो इन एड्स को हम क्या कहते हैं, ठीक है, यानी जिसमें मेकिंग यूज ऑफ विजुअल्स, जिसमें किसका इस्तेमाल किया गया हो, जिसमें ड्राइंग का इस्तेमाल किया गया हो, जिसमें डिजाइनर्स का इस्तेमाल किया गया हो, जिसके स्केचेस का इस्तेमाल किया गया हो, या फिर फोटोग्राफर्स का इस्तेमाल किया गया हो। तो इस तरह के एडवर्टाइजमेंट को हम कहाँ पे एसोसिएट करते हैं, क्या हम इन्हें क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट कहते हैं, डिस्प्ले, नॉर्मेटिव एडवर्टाइजमेंट या फिलोसफिकल एडवर्टाइजमेंट। इस तरह के एडवर्टाइजमेंट को हम कहते हैं डिस्प्ले एडवर्टाइजमेंट। तो क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट मैंने आपको समझाया पहले ही, और जो डिस्प्ले एडवर्टाइजमेंट है कहाँ पे जो डिस्प्ले एडवर्टाइजमेंट होते हैं इनमें किस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है, इनमें इस्तेमाल किया जाता है ड्राइंग्स का, डिजाइनर्स का, फोटोग्राफर्स का, वीडियोस का, ठीक है। तो correct answer for this question is option number B, display advertisement. Okay, question number twelve की बात करेंगे यहाँ पे। Question number twelve is which of the following is not an uh, which of the following is not a characteristic of a good essay। तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि which of the following is not a uh, good essay of characters, ठीक है, ठीक है, यानी गुड एसे नहीं, which of the following is not a characteristic of a good essay, ठीक है। क्या यूनिटी है, ब्रेविटी है, क्लैरिटी है या फिर एम्बिग्यूटी है। देखिए अगर हम बात करेंगे किन के, बात करेंगे हम characters of good essay. Okay, सबसे पहले आता है इसमें ब्रेविटी, यूनिटी, ठीक है, स्टाइल आता है, ओके, पर्सनल टच आता है, इस तरह बहुत सारे आते हैं जिस तरह जिनमें ब्रेविटी, क्लियरिटी, यूनिटी सब आते हैं, ठीक है। तो मैंने कहा कि इसमें जो आते हैं वो आता है ब्रेविटी, यूनिटी आता है, स्टाइल आता है, पर्सनल टच आता है, ठीक है, क्लियरिटी आता है। तो आप जो यहाँ पे बचा है that is ambiguity. Okay, ambiguity का मतलब क्या होता है? एम्बिग्यूटी, जो एम्बिग्यूटी है इसका मतलब होता है टू, यानी ये दो वर्डों से मिलकर एक वर्ड पैदा करता है। फॉर एग्जांपल दो वर्ड आपस में मिलकर एक मतलब कॉमन वर्ड पैदा करते हैं। तो जो ये वर्ड होता है इसमें मतलब वेल डिफाइंड नहीं होता है। हम कह सकते हैं कि जो ये वर्ड होता है ये वेल डिफाइंड नहीं होता है। क्या होता है? वेल डिफाइंड नहीं होता है। ये जो वर्ड होता है ये अनक्लियर होता है। क्या होता है? अनक्लियर।
जब भी हम कोई ऐसे लिखते हैं, जब भी हम कोई ऐसे बनाते हैं, ठीक है, जब भी हम किसी टॉपिक पे ऐसे लिखते हैं तो हमें उन चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है कि हमें ऐसे वर्ड यहाँ पे ऐड नहीं करने होते हैं जो कि डाउट पैदा करे, ठीक है, जो कि डाउट पैदा करे या जिनका माने अनक्लियर रहे, ठीक है, या जो अनडिफाइंड रहे। ओके, तो ambiguity is the correct answer for this question. Next question की बात करेंगे, an is a group of related sentences that develop a single point. तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं paragraph. Option number D is the correct answer for this question. Next question is BCC in an email writing stands for. जो ईमेल में होता है बीसीसी, ठीक है, यानी बीसीसी जो ईमेल में होता है उसे क्या हम कहते हैं? देखिए उसे हम कहते हैं blind carbon copy, blind carbon copy. Okay, blind carbon copy is the correct answer for this question. But जो ये ब्लाइंड कार्बन कॉपी होती है ये कहाँ पे, मतलब इसका इस्तेमाल क्या होता है, क्या उसका यूज होता है? ये जो ब्लाइंड कार्बन कॉपी होती है, अगर हमें फॉर एग्जांपल हम किसी चीज़ को, मतलब किसी पर्सन को ईमेल भेजते हैं, जो रिसिप्टेंट होता है हम उसका जो नाम होता है, जो उसका कंटेक्ट होता है, उससे हम अगर हमें हाइड करना होता है, मतलब अगर हमें उसे हाइड करना पड़ेगा, ठीक है, जो रिसिप्टेंट होता है, यानी जो रिसिप्टेंट होता है अगर उसके नाम को हम, यानी जो उसका, जो उसकी कंटेक्ट डिटेल्स हो, ठीक है, अगर हमें उसे हाइड करना होगा, ठीक है, मतलब हाइड, जो हमें उससे हाइड करना पड़ेगा, तो हम इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, यानी हम ब्लाइंड कार्बन कॉपी का इस्तेमाल करते हैं। ओके, यानी हम ब्लाइंड कार्बन कॉपी का इस्तेमाल करके उस चीज़ को हाइड कर सकते हैं। Next question is characteristic of a good essay, characteristic of a good school essay is to have clarity and brevity. Brevity means, देखिए मैंने पहले ही कहा कि जो कैरेक्टर्स होते हैं ऐसे के, वो होता है क्या, ब्रेवटी होती है, यूनिटी होती है, स्टाइल होता है, ठीक है, पर्सनल टच होता है। तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि जो कैरेक्टर्स होते हैं गुड स्कूल एसे के, मतलब उसमें होते हैं क्लैरिटी भी होती है, ठीक है, ब्रेवटी होती है। तो अब हमने ये बताना है कि जो ब्रेवटी है, ब्रेवटी का मतलब क्या होता है? क्या ब्रेवटी का मतलब ब्रेवरी होता है, कॉन्शियसनेस होता है, एलोंगेशन होता है या एक्सटेंशन होता है? तो ब्रेवटी का मतलब होता है ब्रेवरी यानी बहादुरी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पे, question number 16, essay on subject that is feeling and experiences of a sailor on some fictitious island is an example of। देखिए मैंने पहले ही कहा है कि जो इमेजिनेटिव एसेज होते हैं, क्या इमेजिनेटिव एसेज जो होते हैं, ठीक है, यानी जो इमेजिनेटिव एसेज होते हैं वो किस पे डिपेंड होते हैं, वो टोटली डिपेंड होते हैं फिक्शन पे। किस पे? फिक्शन पे। और जो इसमें इस्तेमाल किया जाता है, इसमें इस्तेमाल किया जाता है इमेजिनेटिव स्किल्स का। ओके, इमेजिनेटिव का, इमेजिनेटिव स्किल्स का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। और जो एसेज होते हैं जिसमें फीलिंग्स का भी इस्तेमाल किया जाता हो, जिसमें एक्सपीरियंस का इस्तेमाल किया जाता हो, ठीक है, या फिक्शंस का इस्तेमाल किया जाता हो, तो इस तरह के एसेज को हम कहते हैं imaginative essay. Imaginative essay is the correct answer for this question. Question number 17 की बात करेंगे यहाँ पे। Okay, question number 17 is which among the following can not be an email address. आप सबको पता होना चाहिए कि ईमेल हम किस तरह से लिखते हैं। फॉर एग्जांपल लिखते हैं कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे है John S seven four at the rate of Gmail dot com, ठीक है, W W dot Yahoo dot com, Jack Cobus at the rate of Rediffmail dot com, X Y Z nine at the rate of Hotmail dot com. तो देखिए ये भी ईमेल है, ठीक है, ये भी ईमेल है और ये भी ईमेल है। ये जो है W W dot Yahoo dot com, ये एक तरह की वेबसाइट है, ठीक है। तो which among the following can not be an email address, इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि दिए गए ऑप्शंस में इसमें से ईमेल कौन सी नहीं है। तो that is option number B. Okay, option number B is the correct answer for this question. Next question करते हैं, बुक रिव्यूज, क्रिटिकल एनालिसिस, ठीक है, of movies, events, topics to unreveal underlying themes and motifs could be classified as as essays. देखिए जो एसेज होते हैं जिनमें हम बुक उसको रिव्यू कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैंने कोई बुक लिखी है, अब हमने उस मैंने उसको अब पब्लिश किया है, बहुत सारे क्रिटिसाइजर होते हैं, ठीक है, यानी जो मतलब जो किसी बुक को देखते हैं उसको रिव्यू देते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने कोई बुक लिखी है यहाँ पे, मान के चलो मैंने कोई बुक लिखी है, अब कोई बंदा आ गया, उसने उसके रिगार्डिंग कोई रिव्यू दी है, ठीक है, उन्हें उसको एनालाइज किया है बुक को, ठीक है। इस तरह के ऐसे को हम क्या कहते हैं, चाहे कोई मूवी आए, ठीक है, कोई मूवी आए, जब भी कोई नई मूवी आती है हर कोई अपना रिव्यू देता है, हर कोई उसे एनालाइज करता है, तो इस तरह के एसेज को हम क्या कहते हैं, क्या उसे हम साइंटिफिक एसेज कहते हैं, क्या उसे हम एनालिटिकल एसेज कहते हैं, नैरेटिव या फिर मैथमेटिकल एसेज, ठीक है। तो साइंटिफिक एसेज सबसे पहले हमने पता होना चाहिए कि साइंटिफिक एसेज हम किस चीज़ को कहते हैं, किस एसेज को कहते हैं। जो साइंटिफिक एसेज होते हैं इनमें हम किसका इस्तेमाल क्या है, आ, करते हैं, इनमें हम scientific theories, okay, scientific theories का इस्तेमाल करते हैं, साइंटिफिक लॉज का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, बायोलॉजिकल लॉज का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह के एसे को हम क्या कहते हैं, साइंटिफिक एसेज। जिस तरह से हम एनालिटिकल एसेज, एनालिटिकल एसे हम किस चीज़ को कहते हैं, किस एसे को कहते हैं, एनालिटिकल हम ऐसे एसेज को कहते हैं जिनमें हम किसी भी, चाहे वो बुक हो, ठीक है, चाहे वो बुक हो, चाहे वो मूवी हो या और कोई चीज़ हो, तो उसे वो एनालाइज करे, उस चीज़ को हम क्या कहते हैं, उस एसेज को हम कहते हैं एनालिटिकल एसेज, ठीक है। इसी तरह से जो नैरेटिव एसे है, नैरेटिव एसे को हम, चाहे अगर हमने कोई स्टोरी नरेट की है तो उस तरह के एसेज को हम नैरेटिव एसे कहते हैं। तो मैथमेटिकल तो आपको पता ही होगा जिसमें मैथमेटिकल फार्मूलाज का इस्तेमाल किया गया हो, ठीक है। तो अब जो इसका करेक्ट आंसर है that is analytical essay. Analytical essay हम उस एसे को कहते हैं जो कि किसी, अगर फॉर एग्जांपल कोई बुक पब्लिश हुई हो तो उसके रिगार्डिंग कोई अपना रिव्यू दे, ठीक है, या चाहे वो कोई मूवी रिलीज हो उसके रिगार्डिंग वो अपने आ, मतलब अपनी रिव्यू दे या फिर उसे एनालाइज करे। तो इस तरह के एसेज को हम क्या कहते हैं, इस तरह के एसेज को हम एनालिटिकल एसे कहते हैं। Okay, option number B is the correct answer for this question. Next question की बात करेंगे, essays dealing with issues love, friendship like death, morality etcetera could be classified as a dash essay. तो इस तरह के एसेज को हम फिलोसफिकल एसे कहते हैं। Okay, option number D is the correct answer for this question. Question number twenty is which of the following is not a salient feature of advertisement. तो दिए गए ऑप्शंस में इनमें से कौन नहीं है साइलेंट फीचर ऑफ एडवर्टाइजमेंट, क्या वो स्लोगन है, टाइटल है, अट्रैक्टिव लेआउट या फिर डोमिनेंस। ओके, देखिए जब भी हम कोई एडवर्टाइजमेंट देते हैं, फॉर एग्जांपल आपने कोई कंपनी खोली है, ठीक है, आपने कोई कंपनी ओपन की है, तो आप जो आपके प्रोडक्ट्स है आप उनको एडवर्टाइज करना चाहते हैं, आप उनको आगे लेना, आ, ले जाना चाहते हो, तो आप ऑब्वियसली एडवर्टाइज देते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट के जो साइलेंट फीचर्स होते हैं, एडवर्टाइज का मकसद क्या होता है, क्या यूज़ होता है, कि मैंने पहले ही कहा कि एडवर्टाइजमेंट का मतलब होता है कि टू पे अटेंशन, मतलब लोगों का ध्यान इस पे जाए। तो मतलब एक तरह का वो स्लोगन होता है, जो उसमें टाइटल होता है, ये भी होता है, टाइटल देना जरूरी होता है कि मतलब हम किसके रिगार्डिंग एडवर्टाइजमेंट देते हैं, चाहे वो जॉब के रिगार्डिंग हो, चाहे किसी, जो आपका प्रोडक्ट हो, चाहे आपकी कोई गुड हो, कोई सर्विस हो, उसे प्रमोट करे तो आपको टाइटल देना जरूरी होता है, ठीक है। या अट्रैक्टिव लेआउट, आप इस तरह से लेआउट बनाते हो लोग कि लोग इसमें अट्रैक्टिव हो जाए। और डाउटनेस, डाउटनेस अगर आप देख सकते हो कि अगर उसमें कोई डाउट हो, हो जाए, मतलब लोगों को लगता है कि इट्स नॉट गुड, मतलब ये हमारे लिए ठीक नहीं है, तो लोग उसे हट जाते हैं। तो जो डाउटनेस, डाउट, जो डाउटनेस है, डाउटनेस है यानी जो डाउटनेस है, मतलब it's not a feature of advertisement. Okay, option number D is the correct answer for this question. Next question की बात करें, question number 21, Martin Luther King completed his doctorate from. तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि जो मार्टिन लूथर किंग थे उन्होंने अपनी जो डिग्री है, डॉक्टरेट की डिग्री, वहाँ वो कहाँ से हासिल की। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बोस्टन, बॉस्टन यूनिवर्सिटी, ठीक है। लेकिन अब जो यहाँ पे सवाल बनता है कि अगर उन्होंने डॉक्टरेट की है बोस्टन यूनिवर्सिटी तो किस में की थी, ठीक है। तो उन्होंने की थी systematic, S Y S T E M A T I, systematic theology, okay, systematic theology में उन्होंने डॉक्टरेट की थी, ओके। यानी option number D is the correct answer for this question. Question number 21, question number 22 करेंगे यहाँ से। Question number 22 is Martin Luther King led his movement marked by days of persuasion and committing to work on foot successfully. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी 382, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पे, in 1957 Martin Luther King along with 60 ministers founded. तो उन्होंने क्या बनाया था? उन्होंने बनाया था क्या? Southern Christian Leadership Conference, okay, Southern Christian Leadership Conference, जिसे हम कहते हैं एस, शॉर्ट में हम उसे कहते हैं S C L C. Option number D is the correct answer for this question. Next question is question number 24, the speech I have a dream was delivered by Martin Luther King on. तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि जो speech I have a dream दी थी किसने, मार्टिन लूथर किंग ने, वो कब दी थी? वो दी थी उन्होंने ट्वेंटी ऑफ अगस्त 1963 में। Okay, option number B is the correct answer for this question. Next question करते हैं, Martin Luther King in his speech dash said we will not be satisfied until dash rules down like water and rightness like a mighty stream. तो option number C is the correct answer for this question, that is justice. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number 26, Martin Luther King in his speech said we must rise to the majestic heights of meeting physical force with dash dash soul. तो सोल यहाँ पे जो क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी इसको आंसर बता दिया है, इस क्वेश्चन का मैंने ऑलरेडी आंसर बता दिया है, that is soul is the correct answer for this question. Okay, question number 27 is in his speech Martin Luther King alluded to Abraham Lincoln's that is address on abolition of slavery. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Gettysburg. Next question is question number 28, the speech I have a dream ends with. तो आप सबको पता ही होगा, that is we are free at last. Okay, question number 21 is Amartya Sen wrote a book, Amartya Sen wrote the book an uncertain glory India with its contradiction jointly with. Okay, तो किसके साथ उन्होंने लिखी थी? तो वो थे Jean Dreze. Option number A is the correct answer for this question. आज का लास्ट क्वेश्चन भी करते हैं, the name Amartya Sen which means immortal was given to by him. तो अमर्त्य सेन के नाम, अमर्त्य सेन के नाम के साथ जोड़ा गया था इमॉर्टल, ठीक है। तो इमॉर्टल का मतलब क्या होता है? इमॉर्टल का मतलब होता है जिसका नाम हमेशा जिंदा रहे। Okay, was given to him by, तो किसने इसको ये दिया था, किसकी ओर से इसको मिला था? तो इसको मिला था रविंद्रनाथ टैगोर की ओर से। So that was all about today's topic. Hope you like this video. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ में, अ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।